हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एक और बेहतरीन वीडियो में। तो यार इस वाले वीडियो में मैं आपको हर वीडियो की तरह बहुत सारी जानकारी बताने वाला हूं, जैसे कि सीएस रैंक का सीजन 21 स्टार्ट हो चुका है और बीआर रैंक का सीजन 36 आने वाला है। तो हीरोइक और ग्रैंड मास्टर पर जाने पर हम सभी को दो ग्लूवाल की स्किन और दो इमोट फ्री में मिलने वाले हैं। तो ये दोनों ग्लूवाल की स्किन का इवेंट और इमोट का इवेंट, इन दोनों इवेंट का इंटरफेस मेरे पास आ चुका है। सो आपको पता चल जाएगा कि ये दोनों इवेंट हमारे इंडियन सर्वर पर कब और कितनी तारीख को आने वाले हैं। इंडिया मैंने एक ट्रिक लगाया और ये देखो फाइनली गिल्ड बैटल इवेंट से मुझे पचास हजार गोल्ड कॉइन मिल चुके हैं। तो वाली ट्रिक इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं, क्योंकि जैसे हम लोग गिल्ड बैटल इवेंट पर क्लिक करेंगे, व्यू प्राइजेज पर क्लिक करेंगे तो आपको पता ही होगा ग्रैंड प्राइज में कमांडो बंडल मिल रहा है और नॉर्मल प्राइस में पचास हजार गोल्ड कॉइन, दस हजार गोल्ड कॉइन, पांच हजार गोल्ड कॉइन मिल रहे हैं। तो ये सारे रिवॉर्ड लेने के लिए क्या करना पड़ेगा इस वीडियो में आपको पता चलने वाला है। और ओबी फोर्टी टू अपडेट के दौरान एक नया मिली वेपन शॉक वीप और एक नया कैरेक्टर जिम्मी आने वाला है, तो इनकी एबिलिटी इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। इस वाले वीडियो में बहुत सारी जानकारी रहने वाली है, तो चलिए बिना देरी के वीडियो को शुरू करते हैं।
चलो भाई देखो अब मैं क्या करता हूँ।
यार अब मैं आपको ऐसे स्पेशल एयरड्रॉप के बारे में बताने वाला हूं जो कि गरेना फ्री फायर ने हाल ही में हम लोगों के लिए डिजाइन किए हैं ताकि हमारे आईडी में दे सके, जिनमें से कुछ एयरड्रॉप हमारी आईडी में आ चुके होंगे, कुछ आने वाले होंगे। तो चलो देख लेते हैं कि कौन कौन से एयरड्रॉप आने वाले हैं। तो सबसे पहला एयरड्रॉप ये है देखो, जिसमें बुया पास का प्रीमियम कार्ड है, पचास बैचेस है, सौ डायमंड है। ये वाला एयरड्रॉप बहुत ही रेयर प्लेयर की आईडी में आएगा। अब जो नेक्स्ट हमारा स्पेशल एयरड्रॉप है उसमें हमको ड्रैगन गैंगस्टर बंडल देखने मिल रहा है। एंड अब जो नेक्स्ट एयरड्रॉप है इसमें ड्रैगन गैंगस्टर बंडल तो है ही, साथ ही में तीन सौ डायमंड भी है। भाई ये तो बहुत ही मस्त है। इसी तरीके से एम पी फाइव के स्किन निन्यानवे डायमंड, फीमेल का बंडल दो सौ डायमंड, मेल का bundle दो सौ diamond, M P five nut cracker वाली स्किन हंड्रेड डायमंड, फाल्को पेट की skin 200 diamond, you gun token box plus 50 diamond. Next में है एमटीपी वाली ग्लोवाल की स्किन प्लस पेन की स्किन प्लस 100 डायमंड। अब जो अगला स्पेशल एयरड्रॉप है वो जिसकी आईडी में आएगा ना उसको तो मजा आ जाएगा, क्योंकि इसमें ये देखो बुया बलून वाला इमोट मिल रहा है, बैटल इन स्टाइल वाला इमोट मिल रहा है। हालांकि बैटल इन स्टाइल वाला इमोट एक बार फ्री में मिल चुका है, प्लस हंड्रेड डायमंड है। Then last में जो स्पेशल एयरड्रॉप है उसमें कुनफू वाला इमोट है, प्लस हंड्रेड डायमंड है। तो देखिए ना, यही है सारे स्पेशल एयरड्रॉप जो कि अभी गरेना फ्री फायर ने हाल ही में हम लोगों के लिए डिजाइन किए हैं। तो आप लोग ऑनेस्टली कमेंट बॉक्स में बताओ कि इनमें से कौन सा एयरड्रॉप आपकी आईडी में आ चुका है, कौन सा आया हुआ है।
बवाल चीज है बे।
एंड यार अब मैं आपको बताने वाला हूँ ओबी फोर्टी टू अपडेट के बारे में। तो यार जैसे कि आपको पता होगा पहले हमारे गेम में साइथ नहीं हुआ करता था, लेकिन एक ओबी अपडेट के दौरान गरेना फ्री फायर ने साइथ को हमारे गेम में डाल दिया। सेम उसी तरीके से हमारे गेम में एक और नया मिली वेपन आने वाला है जिसका नाम रहेगा शॉक व्हीप, जो कि कुछ इस तरीके से दिखने वाला है। तो ये वाला शॉक व्हीप की कैटेगरी रहेगी मिली वेपन में, इसकी लेंथ रहेगी दो मीटर और मे बी ये वाला मिली वेपन एक 150 का डैमेज एक बार में देने वाला है। तो ये वाला मिली वेपन स्पेशल है जिम्मी कैरेक्टर के लिए, क्योंकि फ्री फायर वालों ने एक वीडियो डाला था जिसमें जिम्मी कैरेक्टर ये जो आने वाला है ना, ये गेंडे को शॉक व्हीप से नॉक कर देता है, then हया तो उसको पूरा फिनिश कर देता है। तो ये वाला शॉक व्हीप आने वाला है, ऐसी लीक मिली है। बाकी जिम्मी कैरेक्टर आने वाला है ये तो हंड्रेड परसेंट कंफर्म है ही। और ये है जिम्मी कैरेक्टर का फर्स्ट लुक। तो जिम्मी कैरेक्टर की एबिलिटी अभी पता नहीं चली है, जैसी मुझे पता चलेगा मैं आपको बता दूंगा, क्योंकि O B forty two update का एडवांस सर्वर तेरह अक्टूबर को आने वाला है, लेकिन उसके पहले ही एडवांस सर्वर का जो एपीके रहेगा वो मैं आपको प्रोवाइड करवा दूंगा, जिससे हमको पता चल जाएगा जिम्मी कैरेक्टर की एबिलिटी क्या है, थाला सर के कैरेक्टर की एबिलिटी क्या है। और ऐसा भी सुनने मिला है कि ओल्ड दिन वापस आने वाले हैं, because map में स्नो गिरने वाला है और गेम की फाइल में एक ऐसा इवेंट मिला है जिसमें एड देखने के बदले में एक डायमंड हम लोगों को मिल सकते हैं। बाकी इसके लिए तो अभी मैं कंफर्मेशन नहीं करूंगा, जैसे मेरे को और जानकारी पता चलेगी तभी मैं आपको बताऊंगा। तो यही थी ओबी फोर्टी टू अपडेट की जानकारी। अगर आपको और कुछ पूछना होगा तो बेझिझक कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो।
अगला एपिसोड।
एंड यार अब आपके मूड को फ्रेश करवाने के लिए मैं आपको एक ऐसी मीम दिखाने वाला हूं जिसे आप लोग मीम या फिर एक कहानी भी बोल सकते हो छोटी सी, जिसे देख करके आप लोगों को मजा आ जाएगा।
लेकिन एक सेकंड।
तो यार मीम दिखाने से पहले आप लोगों के लिए एक डिस्क्लेमर है कि जो मीम अभी मैं आपको दिखाने वाला हूं वो एक काल्पनिक मीम है, उसका रियलिटी से कुछ भी लेना देना नहीं है, वो जस्ट एक्ट किया गया है, ठीक है। तो चलिए मीम देखना शुरू करते हैं।
कैमरामैन जल्दी फोकस करो।
ओ भाई, बच्चा चप्पल के साथ गेम खेल रहा है, पागल हो गया क्या ये? अच्छा, बच्चे ने दरवाज़ा नॉक किया, उसका कौन पिताजी या फिर भाई होगा, तो वो बोल रहा है कि उसे गिफ्ट चाहिए, तो उसे गिफ्ट दिया गया एक मोबाइल। ओहो हो, खुश हो गया बच्चा। अब मोबाइल में बच्चा गेम खेलने लगा। ओ भाई, ये तो बहुत ही खतरनाक तरीके से गेम खेल रहा है, पागल हो गया लगता है। ओ भाई, फ़ोन तोड़ दिया इसके पापा ने उसका। अगर ये वाली मीम को आपके पापा या फिर बड़ा भाई देख लेंगे जो कि गेम नहीं खेलते, तो आपको कभी फ़ोन में गेम खेलने देंगे ही नहीं। हालांकि ये मीम है, बच्चे ने एक्टिंग किया है, वो सच में पागल नहीं हुआ है, जबकि कुछ स्टडीज ऐसा बताती है कि गेम खेलने से दिमाग शार्प होता है। हालांकि इस दुनिया में किसी भी चीज़ की लिमिट क्रॉस करोगे तो उसके दुष्परिणाम तो होंगे ही। तो I hope आप लोगों को ये वाली मीम अच्छी लगी होगी। मीम कम ज्ञान ज़्यादा दे दिया लगता है मैंने। तो यार वीडियो में आगे बढ़े उसके पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, इस वाले वीडियो को लाइक कर दीजिए और अगर चैनल पर नए होंगे तो इसी अमेजिंग और प्यारी सी वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि सब्सक्राइब कर दोगे तो छोटे थोड़ी न हो जाओगे साहब।
सब्सक्राइब कर दिया साहब, छोटे थोड़ी ना हो जाएंगे। कर दो तुम एकदम।
ये कोई तरीका है भीख मांगने का? अब आप लोग सब्सक्राइब नहीं करोगे तो यही तरीका अपनाना पड़ेगा लगता है, इसलिए सब्सक्राइब कर देना। तो चलिए वीडियो में हम लोग थोड़ा और आगे बढ़ते हैं।
Please like, share and subscribe My video guys.
हाँ तो यार अब मैं आपको बताने वाला हूँ आज का टू नाइट अपडेट। तो ये देखो तीन से लेकर सोलह अक्टूबर तक हमारे गेम में इन्फर्नो शॉक कटाना की स्किन आने वाली है। तो इस वाले कटाना की जितनी भी एबिलिटीज वगैरह है, क्या क्या खासियत है, सारी जानकारी मैंने आपको बता दिया हूँ। एंड यार अब ये देखो एक भाई का कमेंट आया है, भाई आपने कहा था हीरोइक पर जाने पर ग्लोवाल मिलेगी, तो चलो इसका आंसर अभी मैं आपको देने वाला हूँ। और इवेंट हमारे इंडियन सर्वर पर कब आएगा ये बताने के लिए एक सर्वर के बीच में कंपेरिजन भी करने वाले हैं। तो ये देखो इस वाले सर्वर में गिल्ड ग्लोरी इवेंट भी सेम है, डेमन स्लेयर इवेंट भी सेम है। इवेंट पर जाएंगे तो रीजनल क्लेश आया हुआ है, यहाँ पर हमारे इंडियन सर्वर पर रीजनल बैटल है, वाउचर एक्सचेंज इवेंट भी सेम है, बुया पास रिंग इवेंट, इसमें टॉप अप इवेंट, सब कुछ सेम है। बस इस वाले सर्वर में एक ही इवेंट अलग है जिसमें ये वाला मिशन आया हुआ है। ये देखो B R heroic reward token, जिसमें हीरोइक पर जाने पर ये वाली टोकन मिल रही है जिसका नाम है heroic token. C S heroic reward token, जिसमें सी एस में हीरोइक पर जाने पर ये वाली टोकन मिलेगी जिसका नाम है heroic token. And exclusive heroic reward, जिसमें दो हीरोइक टोकन को एक्सचेंज करने पर ये वाली हीरोइक वाली ग्लोवाल की स्किन मिल रही है। तीन हीरोइक टोकन को एक्सचेंज करने पर ये वाली गोल्डन कलर की ग्लोवाल की स्किन मिल रही है। तो ये वाला सर्वर कौन से देश का है आपको पता है? अगर नहीं पता होगा तो मैं आपको बताता हूँ। तो ये देखो इस वाले सर्वर का नाम है यूरोप का सर्वर। और आप लोगों की जानकारी के लिए मैं आपको बता दूं, Indian server, Bangladesh server, Singapore server, Europe server, तो इन चारों सर्वर में जो मॉडरेटर है ना वो एक ही बंदा है। वही बंदा चारों सर्वर में सेम इवेंट देता है। बस एक ही डिफरेंट है कि यूरोप के सर्वर में हीरोइक वाली ग्लोवाल की स्किन अभी मिल रही है, हमारे इंडियन, बांग्लादेश और सिंगापुर सर्वर में नहीं मिल रही है। तो बहुत जल्द हमारे गेम में एक ऐसा इवेंट आने वाला है जिसमें हीरोइक टोकन को एक्सचेंज करने पर ये दोनों ग्लोवाल की स्किन मिलने वाली है। तो अब देखते हैं एक नवंबर को ओबी फोर्टी टू का अपडेट भी आ रहा है, फ्री फायर इंडिया भी आ रहा है। हो सकता है कि शुभ दिन के दिन गरेना फ्री फायर वाले ये वाला इवेंट हमारे गेम में दे दे।
बात तो सही है। <laughs>
अब मैं आपको रैंक के बारे में और एक जानकारी बता देता हूँ। ये वाले B R ranked grand master emote और C S ranked grand master emote ये हम लोगों को कब मिलने वाले हैं, ये वाला भी क्वेश्चन आप लोगों के दिमाग में आया होगा ना। तो आपको पता होगा ओबी फोर्टी टू अपडेट आ रहा है, तो ओबी फोर्टी टू अपडेट के दौरान जो भी नया रैंक सीजन आएगा उसमें जैसे हम लोग हीरोइक पर जाएंगे हीरोइक वाला इमोट मिलेगा, मास्टर पर जाएंगे मास्टर वाला इमोट मिलेगा, और ग्रैंड मास्टर पर जाएंगे तो ग्रैंड मास्टर वाला इमोट मिलेगा। तो आप सभी लोग कमेंट में बताओ अभी तक फ्री फायर के इतिहास में आप लोग ग्रैंड मास्टर पर गए हो या फिर नहीं गए हो, ऑनेस्टली कमेंट बॉक्स में जरूर बता दीजिएगा।
क्या बढ़िया था गुरु।
हाँ तो यार फाइनली अब मैं आप सभी को वाली ट्रिक बताने वाला हूं जिससे आप सभी को पचास हजार गोल्ड कॉइन, कमांडो बंडल या फिर दस हजार गोल्ड कॉइन वगैरह मिलेंगे। तो वाली ट्रिक को यूज करने के लिए आप सभी को गिल्ड बैटल इवेंट को ओपन कर लेना है। तो जैसे ही इवेंट को ओपन करेंगे स्पिन के ऊपर लिखा रहना चाहिए स्पिन्स are full और spin left ten out of ten, और मेरे पास प्लस ट्वेंटी फोर और स्पिन है ही। तो यहाँ पर मुझे क्या करना है, स्पिन के बाजू में सिलेक्ट मल्टीप्लायर लिखा हुआ है उस पर क्लिक करना है, यहाँ पर फाइव एक्स पर क्लिक करना है, then spin मारना है। तो जैसे ही मैं स्पिन मारूंगा ना तो यहाँ पर मुझे पांच गुना रिवॉर्ड मिलेंगे। जैसे कि ये देखो तीन सिंगल एफ एफ कॉइन एक साथ में आए तो यहाँ पर मुझे एक सौ पचास गोल्ड कॉइन मिल गए। तीन एनर्जी वाले आइकॉन एक साथ में आए तो पांच गिल्ड पावर एक ही साथ मिल गई। तो इस वाले इवेंट में मेरे साथ एक बार ऐसा हुआ, सबसे पहले मैं आपको प्रूफ दिखा देता हूँ। जैसे मैंने घड़ी वाले आइकॉन पर क्लिक किया, नीचे स्क्रॉल करता हूँ तो ये देखो चौबीस सितंबर को साढ़े आठ बजे तरफ यहाँ पर मेरे को मिस्ट्री रिवॉर्ड मिला है, मतलब कि मिस्ट्री चेस्ट मिला था, जिसमें से मुझे पचास हजार गोल्ड कॉइन मिले हैं।
और ये कैसे मिला आपको बताएं, जैसे ही मैंने फाइव एक्स मल्टीप्लायर करके स्पिन मारा तो तीनों लाइन में गिफ्ट वाले आइकॉन आ गए, जिससे मेरे को मिस्ट्री बॉक्स मिला और उसको मैंने ओपन किया तो वहां से पचास हज़ार गोल्ड कॉइन मिले। हालांकि उस समय मेरा स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऑन नहीं था, लेकिन मैंने प्रूफ बता दिया क्योंकि यहाँ पर रिवॉर्ड की हिस्ट्री रखी हुई है, आप लोग चेक कर सकते हो। मैंने पूरा नीचे स्क्रॉल कर दिया, यहाँ से मेरे को बहुत सारे गोल्ड कॉइन और भी मिले हैं। I hope आप लोगों को ये वाली जानकारी और ये वाली ट्रिक अच्छी लगी होगी। अगर आपको और कुछ पूछना होगा तो बेझिझक कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो, मुझे और कुछ पता चलेगा तो मैं आपको बता दूंगा। तो यार मिलेंगे हम अगले वीडियो में, तब तक आप लोग अपना ख्याल जरूर रखिएगा।